हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे भारत का उच्चतम सर्वोच्च न्यायालय, ये कहो सुप्रीम कोर्ट, जो कि हम देखते हैं भारतीय राज व्यवस्था में भारत का सर्वोच्च न्यायालय भी एक महत्वपूर्ण टॉपिक है। कई बार पेपरों में इससे भी जुड़े हुए क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, जिसे हम भारत की संघीय न्यायपालिका भी कह सकते हैं, सुप्रीम कोर्ट। दोस्तों आज हम बात करेंगे भारत के सर्वोच्च न्यायालय की। जैसे कि हम देख रहे हैं, एक तरफ राजस्थान का भूगोल और दूसरी तरफ भारतीय राज व्यवस्था के महत्वपूर्ण टॉपिक। तो आज हम बात करेंगे भारतीय राज व्यवस्था की तरफ सर्वोच्च न्यायालय की। तो आप देखोगे दोस्तों, भारतीय संविधान का भाग पांच, भारतीय संविधान का भाग पांच, अनुच्छेद एक सौ चौबीस से एक सौ सैंतालीस, कुल कितने अनुच्छेद होंगे? चौबीस। अध्याय कौन सा? चौथा, भाग पांच का चौथा जो अध्याय है वो संघीय न्यायपालिका सर्वोच्च न्यायालय की व्यवस्था करता है। अनुच्छेद एक सौ चौबीस उच्चतम न्यायालय, सर्वोच्च न्यायालय या ये कहो सुप्रीम कोर्ट की स्थापना और संगठन के बारे में बताता है अनुच्छेद एक सौ चौबीस। हम देखेंगे दोस्तों अनुच्छेद एक सौ चौबीस जिसको सात भागों में बांटा गया है, और ये कहो उच्चतम न्यायालय का संगठन, संरचना या ये कहो कि रचना इसके अंदर है एक सौ चौबीस में। जैसे कि एक सौ चौबीस एक, भारत का एक उच्चतम न्यायालय होगा जिसमें न्यायाधीशों की संख्या भी बताई गई है, जो कि प्रारंभ में या ये कहो मूल संविधान में एक मुख्य न्यायाधीश और सात अन्य न्यायाधीश होंगे, ये संख्या बताई गई है। और संसद समय समय पर न्यायाधीशों की संख्या है वो बढ़ाता रहेगा। कहने का मतलब संसद है वो इसकी संख्या में परिवर्तन कर सकती है। एक सौ चौबीस दो में न्यायाधीशों की नियुक्ति, कार्यकाल, पद की अवधि कहो या और त्याग पत्र, इन तीनों का उल्लेख किया गया। न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करेगा, कार्यकाल कितना होगा, कहने का मतलब पद की अवधि कितनी होगी और त्याग पत्र किसको देंगे, ये अनुच्छेद एक सौ चौबीस दो में वर्णित है। तीसरा है अनुच्छेद एक सौ चौबीस तीन न्यायाधीशों की बनने की योग्यता, उनके योग्यता के बारे में उल्लेख किया गया है। एक सौ चौबीस चार में न्यायाधीशों को पद मुक्त किसके आधार पे, कदाचार या अक्षमता, अक्षमता के आधार पे कैसे हटाया जाएगा, उनका उल्लेख किया गया कदाचार और अक्षमता का। एक सौ चौबीस पांच में न्यायाधीशों के पद मुक्ति के संबंध में विधि संसद बनाएगी। कहने का मतलब एक सौ चौबीस चार और पांच में न्यायाधीशों के हटाने की विधि का उल्लेख किया गया है। अनुच्छेद एक सौ चौबीस छह में पद ग्रहण करने से पहले राष्ट्रपति के समक्ष शपथ लेंगे। न्यायाधीशों के शपथ का उल्लेख किया गया है एक सौ चौबीस छह में। और कौन दिलाएगा? राष्ट्रपति या राष्ट्रपति द्वारा नामित व्यक्ति। वैसे व्यवहार में देखा जाए तो मुख्य न्यायाधीश को तो राष्ट्रपति शपथ दिलाता है और जो अन्य न्यायाधीश हैं उनको मुख्य न्यायाधीश शपथ दिलाता है। लेकिन संविधान में लिखा हुआ है कि राष्ट्रपति या राष्ट्रपति द्वारा नामित व्यक्ति ही शपथ दिलाएगा। अनुच्छेद एक सौ चौबीस सात में न्याय न्यायाधीश सेवानिवृत्ति के बाद भारत के संघ क्षेत्र में स्थित किसी भी न्यायालय में वकालत नहीं करेगा, ये प्रतिबंध होगा। वह किसी प्राधिकारी के समक्ष अभिवचन या कार्य नहीं करेगा, ये प्रतिबंध लगा दिया गया अनुच्छेद एक सौ चौबीस सात में। उसके बाद में आज बात करेंगे हम न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति। वैसे देखा जाए तो एकदम सीधा सही उत्तर आएगा राष्ट्रपति। कई बार ये कंपटीशन में क्वेश्चन पूछा जाता है कि भारत के सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश सहित न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करता है, तो याद रखना है राष्ट्रपति करेगा। भारत का राष्ट्रपति न्यायाधीशों की नियुक्ति करता है। इसके बारे में हम देखते हैं कैसी प्रोसेस है भारत के अंदर, उसको विस्तार से देखते हैं। राष्ट्रपति सुप्रीम कोर्ट के और राज्यों के हाई कोर्ट के न्यायाधीशों से आवश्यक समझे तो परामर्श ले सकता है। याद रखना है दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट, सर्वोच्च न्यायालय और राज्यों के हाई कोर्ट, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों से आवश्यक समझे तो परामर्श ले सकता है। राष्ट्रपति अपने हस्ताक्षर और मुद्रा सहित अधिपत्र, कहने का मतलब वारंट जारी करेगा। उसके द्वारा सुप्रीम कोर्ट के प्रत्येक न्यायाधीश को नियुक्त करेगा। कहने का मतलब राष्ट्रपति है वो नियुक्ति का वारंट जारी करेगा, अधिपत्र। वह न्यायाधीश तब तक पद धारण करेगा जब तक वह पैंसठ वर्ष की आयु प्राप्त नहीं कर लेता है। कहने का मतलब कार्यकाल है वो पांच चार छह वर्ष नहीं होगा, पैंसठ वर्ष की आयु जब प्राप्त करेगा तब तक वो अपने पद पे रहेगा, चाहे वह चालीस वर्ष का बने, चाहे वह पचास का बने, चाहे वह पिचपन का बने, चाहे वह साठ का बने, चाहे वह बासठ का बने, चाहे वह तिरसठ का बने, चाहे वह चौसठ का बने, तो वह पैंसठ वर्ष की आयु तक ही रहेगा अपने पद पर। उसके बाद में दोस्तों, किसी न्यायाधीश की नियुक्ति की दशा में भारत के मुख्य न्यायाधीश से सदैव परामर्श किया जाएगा। कहने का मतलब मुख्य को छोड़ करके अन्य जो न्यायाधीश है उनकी नियुक्ति की दशा में भारत के मुख्य न्यायाधीश से तो परामर्श सदैव किया जाएगा, ये आवश्यक है, जरूरी है। राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद की सलाह पर यह कार्य करेगा। नियुक्ति किसकी सलाह पे? मंत्री परिषद की सलाह पे करता है। 1950 से उन्नीस सौ तिरानवे तक राष्ट्रपति केंद्रीय मंत्रिपरिषद की सिफारिश पर नियुक्ति करता था, मंत्रिपरिषद की सिफारिश पर नियुक्ति करता था। लेकिन उन्नीस सौ तिरानवे में कॉलेजियम व्यवस्था की स्थापना की गई और इसकी सिफारिश पर ये मानो कि वह न्यायाधीशों की नियुक्ति करेगा, करने लगा, जिसमें कॉलेजियर कुल कितने सदस्य होंगे? पाँच सदस्य होंगे। एक मुख्य न्यायाधीश होगा, ध्यान रखना है, और चार सीनियर न्यायाधीश होंगे सुप्रीम कोर्ट के, सर्वोच्च न्यायालय के चार सीनियर न्यायाधीश होंगे और एक मुख्य न्यायाधीश होगा, कुल पाँच सदस्य होंगे। ये परामर्श देंगे तो ही राष्ट्रपति न्यायाधीशों की नियुक्ति करेगा। उन्नीस सौ अट्ठानवे में यह निर्णय दिया गया कि राष्ट्रपति कॉलेजियम की सिफारिश को एक बार पुनः विचार के लिए लौटा सकता है, पुनः विचार के लिए लौटा सकता है, और वो भी कितनी बार? एक बार। एक जनवरी 2015 को निन्यानवे संशोधन 2014 को लागू किया गया, जिसमें कहा गया कि न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रीय न्यायिक नियुक्ति आयोग एनजे एनजेएसी जिसको अंग्रेजी में कहा जा सकता है, द्वारा की जाएगी। यह 121वां संविधान संशोधन विधेयक था जो नरेंद्र मोदी सरकार 2014 का पहला संवैधानिक संशोधन था, पहला संवैधानिक संशोधन विधेयक लाया गया था और इसके द्वारा राष्ट्रीय न्यायिक नियुक्ति आयोग बनाया गया जो न्यायाधीशों की नियुक्ति के लिए राष्ट्रपति को परामर्श देगा। लेकिन यह सही नहीं था, इसलिए 16 अक्टूबर 2015 को इसे किसे निन्यानवे संविधान संशोधन को आधारभूत संरचना के उल्लंघन के कारण रद्द कर दिया गया और ये मानो कि संपूर्ण संशोधन को ही रद्द कर दिया गया। भारतीय इतिहास में ये पहली बार हुआ किसी संशोधन को पूर्ण रूप से ये मानो समाप्त या रद्द किया गया। कॉलेजियम व्यवस्था को पुनः स्थापित कर दिया गया और वर्तमान में यही व्यवस्था है। कहने का मतलब न्यायाधीशों की नियुक्ति कॉलेजियम व्यवस्था से ये मानो राष्ट्रपति करेगा। तो कहने का मतलब न्यायाधीशों की नियुक्ति संबंधी भारतीय संविधान में या ये मानो कि भारत में कैसी परंपरा, क्या व्यवस्था की गई है, उसके ऊपर हमने चर्चा की कि भारत में सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति करेगा। ये बात तो हमें जरूर ध्यान में रखना है। और कॉलेजियम व्यवस्था, कहने का मतलब कॉलेजियम जो पाँच सदस्यों की एक व्यवस्था है, उसकी सिफारिश पर करेगा राष्ट्रपति। उसके बाद में देखो दोस्तों, सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति, सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति की नियुक्ति के संबंध में संविधान मौन है, कोई स्पष्ट प्रावधान नहीं है, कोई स्पष्ट प्रावधान नहीं किया गया है कि मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति किस प्रकार से की जाएगी, इसके लिए कोई संविधान में प्रावधान नहीं है। लेकिन भारत में वरिष्ठता के आधार पर नियुक्ति की परंपरा बनी हुई है कि वरिष्ठता के आधार पे, सीनियरिटी के आधार पे, ज्येष्ठता के आधार पे नियुक्ति की जाएगी। लेकिन इस परंपरा का अब तक दो बार उल्लंघन भी हुआ है। कितनी बार? दो बार। जैसे कि पहली बार 1973 में अजीत नाथ रे को मुख्य न्यायाधीश बनाया गया, तीन ज्येष्ठ या वरिष्ठतम न्यायाधीश को छोड़कर। वे कौन थे? जी एम सेलात और K S Hegde, A N Grover Grover इन्होंने तीनों ने ही त्याग पत्र दे दिया। ये सीनियरिटी का पहली बार उल्लंघन किया गया था। दूसरी बार उन्नीस सौ तिहत्तर में मोहम्मद हमीदुल्ला बेग को मुख्य न्यायाधीश बनाया गया, एक ज्येष्ठ न्यायाधीश को छोड़कर। वे थे एच आर खन्ना, इन्होंने भी त्याग पत्र दे दिया। ऐसा दो बार हुआ है, 1973 में और 1977 में। त्याग पत्र देने वाले न्यायाधीशों ने सरकार के विरुद्ध मत किया, चाहे किसी भी फैसले में, तो सरकार उनसे खुश नहीं थी, नाराज थी। तब केंद्र सरकार, उस समय किसकी, इंदिरा गांधी सरकार थी, ने ये वरिष्ठता की परंपरा तोड़ दी थी। कहने को लो इनको न्यायाधीश ने बना करके जो उनके नीचे के क्रम में है उनको मुख्य न्यायाधीश बना दिया। 1973 में वीवी गिरी राष्ट्रपति थे तथा 1973 में फखरुद्दीन अली राष्ट्रपति थे और इंदिरा गांधी सरकार के कहने पर उन्होंने इस नियम का उल्लंघन किया था, ये कार्य किया था। जो वरिष्ठता या ज्येष्ठता का जो नियम परंपरा थी उसको उन्होंने तोड़ा था। उसके बाद में फिर नीलम संजीव रेड्डी राष्ट्रपति बने, उन्होंने मोरारजी देसाई सरकार के कहने पर इस परंपरा को पुनः शुरू किया और why we Chandrachud को मुख्य न्यायाधीश बनाया, वरिष्ठता के आधार पे, ज्येष्ठता के आधार पे, सीनियरिटी के आधार पर। और ये परंपरा अभी भी चल रही है भारत में कि मुख्य न्यायाधीश है वो वरिष्ठता की परंपरा के आधार पर नियुक्त होता है। ये ध्यान में रखना है दोस्तों। अब है महत्वपूर्ण तथ्य और प्रश्न बहुत बार पेपरों में पूछे जाते हैं, अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन है दोस्तों। जैसे कि सर्वोच्च न्यायालय के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? हीरालाल जे कानिया, 1950। हीरालाल जे कानिया थे। सर्वोच्च न्यायालय के वर्तमान मुख्य न्यायाधीश कौन है? रंजन गोगोई, छियालीसवें नंबर के हैं, 2018 में बने थे, 3 अक्टूबर 2018। सर्वोच्च न्यायालय के दलित जाति के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन बने? के जी बालाकृष्णन 2010 में। सर्वोच्च न्यायालय के पारसी जाति के प्रथम मुख्य न्यायाधीश एस एच कपाड़िया 2012 में। सर्वोच्च न्यायालय के सिख जाति के प्रथम मुख्य न्यायाधीश जे एस खेहर 2017 में। सर्वोच्च न्यायालय के सबसे ज़्यादा समय मुख्य न्यायाधीश रहे why we Chandrachud, सात वर्ष रहे 1978 से उन्नीस तक। सर्वोच्च न्यायालय के सबसे कम समय मुख्य न्यायाधीश रहे के एन सिंह, मात्र सत्रह दिन उन्नीस सौ इक्यानवे में। सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश रिटायर होने के बाद जिन्होंने राष्ट्रपति पद का चुनाव लड़ा, के सुब्बा राव उन्नीस सौ सड़सठ जाकिर हुसैन के सामने उन्होंने राष्ट्रपति पद का चुनाव लड़ा था। सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश जो रिटायर होने के बाद राज्यपाल बने, एकमात्र पी सदाशिवम केरल के 2014 में नरेंद्र मोदी ने इन्हें ये मानो केरल का राज्यपाल बनवाया था। सर्वोच्च न्यायालय के दो मुख्य न्यायाधीश जिनकी कार्यकाल में मृत्यु हुई, हीरालाल जे कानिया उन्नीस सौ इक्यावन और सव्यसाची मुखर्जी 1990 इनकी कार्यकाल में मृत्यु हुई थी। सर्वोच्च न्यायालय का रिटायर होने के बाद न्यायाधीश जो लोकसभा का सदस्य और अध्यक्ष भी बना और राज्यसभा का सदस्य भी बना, के एस हेगड़े। के एस हेगड़े बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, जो लोकसभा का अध्यक्ष भी बना था। सर्वोच्च न्यायालय का ऐसा न्यायाधीश, मुख्य न्यायाधीश नहीं न्यायाधीश होगा के एस हेगड़े। सर्वोच्च न्यायालय के दो न्यायाधीश जो रिटायर होने के बाद राष्ट्रपति का चुनाव भी लड़ा था, एक तो है एच आर खन्ना उन्नीस सौ बयासी ज्ञानी जैल सिंह के सामने, और दूसरे थे वी आर कृष्णन अय्यर जो कि उन्नीस सतासी आर वेंकट रमन के सामने उन्होंने राष्ट्रपति पद का चुनाव लड़ा था। उसके बाद में सर्वोच्च न्यायालय की प्रथम महिला न्यायाधीश मीरा फातिमा बीबी उन्नीस सौ नवासी में बनी थी, पहली महिला न्यायाधीश। अब तक सात महिला न्यायाधीश बन चुकी है, लेकिन दोस्तों मुख्य न्यायाधीश कोई भी महिला नहीं बनी है अभी तक। सर्वोच्च न्यायालय के प्रथम पुरुष न्यायाधीश, ये मानो जो सात अन्य थे शुरू में, उनमें पहला कौन न्यायाधीश बना था? शंभुनाथ 1950 में। और न्यायाधीश जो कि एकमात्र वी रामास्वामी पर महाभियोग प्रक्रिया चली है लेकिन पारित नहीं हुई, वी रामास्वामी, वी रामास्वामी पर महाभियोग प्रक्रिया चली, पारित नहीं हुई, एकमात्र उन्नीस सौ तिरानवे वी रामास्वामी। और एक अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन है जो आपको ध्यान में रखना है, जो कि नोट लगा के मैंने लिखा है, सर्वोच्च न्यायालय के एकमात्र मुख्य न्यायाधीश जो यूएनओ के अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय हेंग, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय हेंग में न्यायाधीश भी रहे हैं, आर एस पाठक उन्नीस सौ नवासी। तो ये अति महत्वपूर्ण तथ्य कह दो या अति महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश और न्यायाधीशों से जुड़े हुए हैं, जो हमने ध्यान में रखना है। बहुत बार इन क्वेश्चनों में से कंपटीशन में क्वेश्चन पूछे जाते हैं सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों से जुड़े हुए अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो दोस्तों आपको ध्यान में रखना है। अगले वीडियो में हम बात करेंगे सर्वोच्च न्यायालय के महत्वपूर्ण कहने का मतलब केस या विवाद, उनसे जुड़े हुए महत्वपूर्ण जो बातें हैं उनके ऊपर, कार्यकाल, उनके बाद में शपथ कौन दिलाता है, उसके बाद में हटाया कैसे जाता है, वो कौन सी प्रोसेस या प्रक्रिया है जिसके द्वारा सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को हटाया जाता है, उसके बारे में चर्चा करेंगे हम अगले वीडियो के अंदर। तो दोस्तों आज हमने शुरू किया है भारत का सर्वोच्च उच्चतम सुप्रीम कोर्ट, उसके बारे में जो कि भारतीय राजव्यवस्था का एक अति महत्वपूर्ण टॉपिक है। भारत का उच्चतम न्यायालय, भारत का सर्वोच्च न्यायालय, भारत का सुप्रीम कोर्ट, उसके बारे में आज हमने देखा न्यायाधीशों की नियुक्ति कैसे की जाती है और न्यायाधीशों से जुड़े हुए महत्वपूर्ण तथ्य या महत्वपूर्ण प्रश्न। इसी के साथ दोस्तों धन्यवाद।